आज के वीडियो में लेकर आई हूँ मैं matar aloo ki sabji की रेसिपी वीडियो, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन सब्जी बनाने का तरीका है जो थोड़ा सा अलग कर देना तो सब्जी का स्वाद है जो 4 गुना बढ़ जाता है। matar aloo ki sabji में भी कुछ मैंने ऐसे ही किया है, तो आप मेरा वीडियो है जो एंड तक देखें बिना स्किप किए। और वीडियो आपको ज़रा सा भी अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और आप मेरे वीडियो में बने रहें, वीडियो को एंड तक देखना, एक एक चीज़ बारीक तरीके से समझना। आपके मटर आलू हैं जो बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने मटर के दाने निकाल कर रखे हैं। तो ये 250 ग्राम मटर थे, इनके दाने निकाल लिए हैं। और 4 मीडियम साइज़ के आलूओं को मैंने इस तरीके से लंबे लंबे टुकड़ों में काटा है। एक बड़े साइज़ की टमाटर हैं, 2 प्याज और 8 से 10 लहसुन की कली ली है मैंने। तो लहसुन को भी बारीक करके काटेंगे और प्याज टमाटर को भी बिल्कुल बारीक चॉप कर लेंगे। तो एक कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल लिया है बड़े 2 चम्मच, और लहसुन को मैंने रफली काट कर डाला है। आप चाहे तो इसका पेस्ट भी बनाकर डाल सकते हैं। और प्याज है जो इसको मैंने बारीक चॉप किया है। प्याज और लहसुन को अच्छे से भूनने देते हैं 2 से 3 मिनट के लिए। तो प्याज को बिल्कुल अच्छे से पकाएंगे। मटर आलू तो अक्सर हमारे घर में बनती रहती है, लेकिन आप ये तरीका है जो ज़रूर से फॉलो करना। आपके मटर आलू हैं जो बहुत ही गजब के बनकर तैयार होंगे। और मैं शुरुआत में जीरा डालना भूल गई थी और मैंने आप जीरा डाला है इसके अंदर आधा चम्मच। जीरा भी अच्छे से तड़क जाएगा इसके अंदर। तो टमाटर डाल दिए हैं मैंने, प्याज अच्छे से पक गए थे। और टमाटर डालने के बाद नमक डाल देंगे। जितना नमक डालना है सब्जी में यहीं पर यूज कर लिया मैंने, बाद में नमक नहीं डालेंगे। तो इससे क्या होगा, टमाटर बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इसे 2 से 3 मिनट के लिए पकने देते हैं। तो प्याज और टमाटर बिल्कुल अच्छे से पक रहे हैं। अब क्या करेंगे, इसी में आलू डाल देंगे। आलू डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे इसको। अब आलू के ऊपर तब तक पकाएंगे आलू को, इसके ऊपर एक गोल्डन सी परत न नज़र आने लगे आलू को, तब तक पकाएंगे। आप इस तरीके से आलू मटर की सब्जी बनाएंगे ना तो 7 से 8 मिनट के अंदर ही आपकी सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा। और साथ ही मैंने मटर के दाने ऐड कर दिए हैं। तो इसे भी अच्छे से पकाएंगे 2 से 3 मिनट के लिए मटर को आलू में।
तो ना ये सब्जी बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है, क्योंकि हम यहीं पे आलू और मटर को आधे आध तक पका रहे हैं। तो ये देखिए आलू के ऊपर एक सुनहरे से कलर की परत नज़र आ रही होगी आपको। तो बस इतना ही पकाएंगे आलू को। अब क्या करेंगे, इसके अंदर मसाले ऐड कर देंगे। तो 1 चम्मच मिर्च पाउडर डाला है मैंने, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। मसाले हैं जो अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच धनिया पाउडर डाला है। तो इन्हीं मसालों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये सब्जी है जो आधे हाथ तक पक गई है और अब इसमें पानी डालकर और 3 से 4 मिनट के लिए पकाएंगे। तो इसमें बाद में मैंने कसूरी मेथी डाली है, आपके पास हो तो ज़रूर से डालें, वरना इसे स्किप कर सकते हैं। तो अब इसके अंदर पानी डालेंगे। 1 से 1.5 गिलास पानी ऐड किया है मैंने। पानी डालने के बाद भी बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे और 3 से 4 मिनट के लिए ढककर अच्छे से पकाएंगे फुल फ्लेम पे। और ये देखिए कम से कम 3 से 4 मिनट हो गए हैं और सब्जी है जो एकदम अच्छे से बन गई है। आलू भी अच्छे से पक गए हैं और मटर के दाने भी अच्छे से पक गए हैं। तो आप क्या करेंगे, गैस का फ्लेम है जो बंद कर देंगे। और मेरा आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और एक कमेंट ज़रूर से करें आपको वीडियो कैसा लगा। और सब्जी बनने के बाद मैंने इसके अंदर गरम मसाला ऐड किया है। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.